लोकसभा चुनाव से पहले देश की लगभग तमाम पार्टियों ने अपना खेमा चुन लिया है, लेकिन जो पार्टियां अब तक किसी खेमे का हिस्सा नहीं बन पाई है उनमें मलाल है। बिहार की ज्यादातर पार्टियों ने अपना खेमा चुन लिया है। फिलहाल ये खेमा NDA और विपक्षी एकता के रूप में नजर आ रहा है। बिहार के लगभग पार्टियों ने अपना चुन लिया या उसमें शामिल हो गई, मगर वीआईपी mukesh sahni की पार्टी और Owaisi की एआईएमआईएम, बीएसपी और pappu yadav की जाप की बात कर ली जाए तो ये ऐसी पार्टियां हैं जो अब तक किसी भी खेमे का या फिर यूं कहे कि किसी भी गठबंधन का हिस्सा नहीं बन पाए। ऐसे में कहा जा रहा है कि एक तरफ NDA, दूसरी तरफ INDIA और बीच में तीसरा फ्रंट भी अब आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि बिहार की राजनीति में ऐसे कई दल हैं जो अब तक किसी भी खेमा का हिस्सा नहीं हो चुके हैं। बात mukesh sahni की कर ली जाए तो mukesh sahni ना NDA में है और ना ही विपक्षी पार्टियों के साथ दिख रहे हैं। कहा जा रहा है कि इनकी महत्वाकांक्षा इतनी बड़ी है और इस लिहाज से भारतीय जनता पार्टी हो या फिर महागठबंधन की पार्टियां, NDA की पार्टियां, nitish kumar या tejashwi yadav इन्हें बहुत ज्यादा भाव नहीं दे रहे हैं। वही हाल जाप सुप्रीमो pappu yadav के साथ है। pappu yadav ने यहां तक कह दिया कि भाई हम बातचीत करने को तैयार हैं, लेकिन tejashwi yadav बात करने को तैयार ही नहीं है। उन्होंने यहां तक कि अल्टीमेटम दे दिया, लेकिन pappu yadav की बात महागठबंधन के अंदर कोई सुनने को तैयार नहीं है। महागठबंधन के नेताओं को या फिर यूं कहें कि nitish kumar, tejashwi yadav को pappu yadav पे भरोसा नहीं है। pappu yadav ने कहा कि एक समय सीमा के अंदर अगर बातचीत होती है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम अपने फैसले लेने को आजाद हैं। और अगली नंबर है एआईएमआईएम asaduddinowaisi की पार्टी, जिसे बी टीम कहा जा रहा है कि भाजपा के बी टीम है, या फिर INDIA की पार्टियों की तरफ से कहा जाए तो डायरेक्टली कहा जा रहा है कि बी टीम की भूमिका में रहते हैं। और ऐसे में विधानसभा हो या फिर लोकसभा, इनकी भूमिका वही होती है, भाजपा के इशारे पर ये चुनाव लड़ते हैं। Owaisi के साथ साथ बीएसपी mayawati की पार्टी को लेकर भी यही कहा जा रहा है कि वो भी तीसरे फ्रंट में आपको देखने को मिलेंगे। यानी कि इस वीडियो में हम जितने नामों की चर्चा कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं, वो ना तो महागठबंधन में है और ना ही NDA में। ऐसे में इन तमाम जो लोग हैं वो मिलकर थर्ड फ्रंट भी बना सकते हैं। एआईएमआईएम, जाप, वीआईपी और बसपा, ये चार पार्टियां अब तक किसी भी खेमे का हिस्सा नहीं बन पाई है। एआईएमआईएम के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल इमाम ने कहा कि अब ऐसी पार्टियों के साथ बिहार में थर्ड फ्रंट बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि साल 2019 में हम लोग ने यह कहा था कि अगर गठबंधन में शामिल होने को कहा जाएगा तो हम अपनी शर्तों के साथ गठबंधन का हिस्सा बनेंगे, लेकिन पार्टी को शामिल नहीं किया गया। वहीं अख्तरुल इमाम ने यह भी कहा कि bjp को कोई अकेला नहीं हरा सकता, bjp राज्य में केंद्रीय स्तर पर दोनों काफी मजबूत स्थिति में है। ऐसे में अगर हराना है तो सबको एकजुट होना होगा, लेकिन यहाँ नजरअंदाज किया जा रहा है। अब देखिए, सवाल है कि अगर tejashwi yadav, nitish kumar pappu yadav के बारे में या फिर mukesh sahni के बारे में या बसपा mayawati के बारे में नहीं सोचेंगे तो ये लोग आगे चलकर थर्ड फ्रंट भी बना सकते हैं, जैसी कि चर्चा हो रही है। क्योंकि ये जो तमाम दल हैं ये भाजपा विरोध की राजनीति करते हैं, ऐसे में विपक्षी पार्टियां इन्हें भाव नहीं देती है, जो अब तक नहीं देती दिख रही है, तो फिर ये लोग आपस में मिलकर थर्ड फ्रंट बना सकते हैं। राजनीति को जानने समझने वाले लोगों का ऐसा मानना है कि महागठबंधन जो INDIA है वो किसी भी हाल में इन लोगों को भाव नहीं दे सकती, क्योंकि ऑलरेडी कई दल है जिनके पास अच्छी खासी वोट बैंक है। ऐसे में जिन नामों की चर्चा हो रही है ये हमेशा बी टीम की भूमिका में रहे हैं। बात अगर pappu yadav की कर ली जाए तो pappu yadav के पास कोई खास जनाधार उनका अपना नहीं है, तो फिर उन्हें कोई भी गठबंधन क्यों भाव दे। mukesh sahni को लेकर कहा जाए तो mukesh sahani की महत्वाकांक्षा इतनी ज्यादा है जिस लिहाज से कोई भी गठबंधन जो है वो इनको लेने को तैयार नहीं है। बसपा, mayawati की पार्टी, mayawati की पार्टी और Owaisi की पार्टी एआईएमआईएम को बी टीम बताया जा रहा है, इसलिए महागठबंधन या फिर INDIA जो विपक्षी पार्टियां हैं वो किसी भी हाल में अपने साथ लेने को तैयार नहीं है। ये बड़ी वजह हमने आपको बताई कि क्यों आखिर महागठबंधन की पार्टियां इन लोगों को भाव नहीं दे रही है। pappu yadav यहाँ तक ये भी कह रहे हैं कि भाई हम तो tejashwi yadav, लालू प्रसाद यादव से बातचीत करना चाहते हैं कि हम भी भाजपा का विरोध कर रहे हैं और जितनी मजबूती से करते हैं शायद बहुत कम लोग ऐसे हैं जो pappu yadav की तरह भाजपा का विरोध करते हैं, लेकिन बावजूद मुझे बहुत ज्यादा भाव नहीं दिया जा रहा है। लोकसभा का चुनाव नजदीक है, विपक्षी पार्टियां गोलबंद हो रही है, लेकिन मुझे पूछा तक नहीं जा रहा है। उन्होंने यहाँ तक कि समय भी बता दिया, अगर नवंबर दिसंबर तक कोई रिस्पांस नहीं मिलता है तो फिर pappu yadav अपना फैसला लेने को तैयार है। और यही बड़ी वजह बताई जा रही है कि तमाम जो ऐसे दल हैं जिनको बहुत ज्यादा भाव ना तो NDA दे रही है और ना ही महागठबंधन INDIA, तो ये लोग आपस में मिलकर एक गठबंधन तैयार करेंगे जिसे थर्ड फ्रंट भी कहा जा सकता है, क्योंकि INDIA versus NDA, NDA versus INDIA, लेकिन इन सब चीजों के बीच थर्ड फ्रंट की भूमिका बड़ी देखने को मिल सकती है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं नेताओं के बारे में, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स बॉक्स में जरूर रखें। अगर आप मेरे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और फॉलो कर लीजिए।